Hello friends, welcome back to my YouTube channel Right to Know. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to register new employee in EPF online. तो उसके लिए हमें जाना होगा एम्प्लॉयर के पोर्टल पर, और जो भी इस एम्प्लॉयर इस पोर्टल को या इस वीडियो को देख रहा है, आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट कि जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए अभी फ़िलहाल हम यहाँ पर एम्प्लॉयर के पोर्टल पर यहाँ पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए हमें यूज़र आईडी पासवर्ड रिक्वायर्ड रहेगा और साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद आपके सामने कुछ पेज इस अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर हमें मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं, जहाँ पर हमें जाना होगा होम के बगल में मेंबर वाले ऑप्शन पर, जिस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। इसमें एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है register individual का। तो यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जो है हम किसी भी इंडिविजुअल को यहाँ पर register कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन पेज पर सबसे पहले यहाँ पर लिखा होता है मेंबर रजिस्ट्रेशंस। तो उसके नीचे यहाँ पर अगर उसका कोई प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट या uan नंबर है तो आप उसको यस कर देंगे और नहीं है तो आपने यहाँ पर नो करना है। तो नो पर करने पर आपको यहाँ पर फॉर्म जो है इस अकॉर्डिंग देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पर यस करते हैं तो आपको यहाँ पर उसका uan number, Aadhaar, date of birth, name डालना है और डिक्लेरेशन पर क्लिक करने के बाद आपने उसको वेरीफाई करना है। तो ये छोटा सा प्रोसेस है जिनका भी प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट है या फिर उनका uan नंबर है। तो हमें फ़िलहाल अभी नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है क्योंकि हमारे जो एम्प्लॉय है नया उसके पास uan नंबर नहीं है। तो उसके पहले हमें यहाँ पर as per Aadhaar mister Mrs जो भी है वो डालेंगे, देन उसके बाद उसका यहाँ पर हमें नाम डालना होगा। देन उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है, तो वो भी यहाँ पर मेंशन है एज पर आधार जो भी डेट ऑफ बर्थ है उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय की हमें वो यहाँ पर फिलअप करना है। देन उसके बाद उसका यहाँ पर जेंडर आ जाएगा, आपने मेल फीमेल या फिर ट्रांसजेंडर जो भी है आप उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। देन उसके बाद आपको उसके बगल में यहाँ पर जो है उसकी नेशनैलिटी भी आपको बाय डिफ़ॉल्ट इंडियन आ रही है, अगर इंडियन है इंडियन डाल दीजिए, अदरवाइज इसके अलावा कुछ और है तो आप यहाँ पर उसे यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर हमें डालना होता है फादर या फिर हस्बैंड नेम जो भी है आप उसे यहाँ पर फिलअप करेंगे। जो भी रिलेशन है वो डाल देंगे, उसका मैरिटल स्टेटस क्या है वो फिलअप कर सकते हैं। देन उसके नीचे आपको उनका मोबाइल नंबर जो है वो यहाँ पर डालने का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ये मैंडेटरी नहीं है। और उसके नीचे यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन और ईमेल आईडी जो भी है वो यहाँ पर डाल सकते हैं। जिन पर भी लाल कलर का जो है आप यहाँ पर एक सिंबल होता है, आप अगर वो भी वो ही मैंडेटरी है, उसके अलावा मैंडेटरी नहीं है, बट आप जो है सारी डिटेल्स यहाँ पर जो है कम्प्लीटली फिल करें ताकि रजिस्ट्रेशन के दौरान किसी भी तरह की कोई हमें कोई दिक्कत ना देखने को मिले। तो हमने यहाँ पर इसका अभी क्वालिफिकेशन डाल दिया है, देन उसकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है वो डाल दिया है और मंथली EPF वेजेस क्या है वो यहाँ पर at the time of joining वो हमें यहाँ पर डाल डाल देनी है। देन उसके नीचे यहाँ पर हमें इंटरनेशनल वर्कर है या फिर है या नहीं है वो हम यहाँ पर कर सकते हैं। देन उसके नीचे यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि पैन कार्ड, आधार कार्ड और पासवर्ड। इसमें हमारा जो मैंडेटरी रहेगा वो रहेगा आधार कार्ड। तो हमें यहाँ पर आधार कार्ड को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पर जो है हमारा आधार नंबर आ जाएगा। देन उसके बाद एज़ पर डॉक्यूमेंट जो नेम है वो हमें यहाँ पर डालना है। उसके नीचे हमें यहाँ पर एक डिक्लेरेशन मिल जाती है। डिक्लेरेशन पर चेक बॉक्स पर आप यहाँ पर जो है वो क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर आप करेंगे सेव। तो यहाँ पर आपको दोबारा से मांगे कि are you want to sure, then आपको यहाँ पर ओके करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेंबर रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली का यहाँ पर ऑप्शन आ गया है। इसे हमें यहाँ पर ओके करना है। जब इस पेज को आप यहाँ पर मेन स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर member detail pending for approval का एक ऑप्शन यानी कि आप एक देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर जो हमने अभी एम्प्लॉय को यहाँ पर register किया है उसका अभी जो है अप्रूवल है वो पेंडिंग है। तो यहाँ पर अगर डिटेल को आपने एडिट करना है एडिट कर सकते हैं, डिलीट करना है डिलीट कर सकते हैं, व्यू करना है व्यू कर सकते हैं। तो तीन ऑप्शन यहाँ पर सबसे लास्ट में आपको मिल जाएंगे। और इसको अगर आपने अप्रूवल करना है तो अप्रूवल के दोबारा से मेंबर पर जाकर अप्रूवल्स वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर जो है उसकी पेंडिंग जो है डिटेल आपको दिख, दिख मिल रही है। तो आपको यहाँ पर इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन जो टाइप दिखाई दे रहा है उसको अप्रूव करना है रिजेक्ट करना है वो आप पे डिपेंड है। तो अगर आपने इसको अप्रूव करना है तो आप इसको अप्रूव कर लेंगे और आपका यहाँ पर new employee का जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑनलाइन यहाँ पर हो जाएगा। तो आप इस अकॉर्डिंग किसी भी new employee की जब आपकी ज्वाइनिंग होती है किसी भी एम्प्लॉय की कंपनी में, तो आप उसे इस अकॉर्डिंग कुछ स्टेप्स फॉलो करके epfo portal पर उसको register कर सकते हैं। और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपकी इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।